हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक और आज की इस वीडियो में मैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन आपको देने वाला हूं। अगर आप एक बीएलओ हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा, तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। तो देख सकते हैं कि अगर आपने फॉर्म सिक्स या फिर एट या फिर फॉर्म सेवन अगर आपने किसी का भी अप्लाई किया है या फिर आपके एरिया में, मतलब आपका जो मतदान केंद्र का एरिया आता है, बूथ एरिया आता है, आपके एरिया में कोई भी खुद से या फिर प्रज्ञा केंद्र से फॉर्म एट या फिर सिक्स भरा हो तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप भी अप्लाई किए हैं, चाहे कोई मतदाता खुद अप्लाई किए हैं, फॉर्म सिक्स हो चाहे एट हो या फिर सेवन हो, अगर कोई भी अप्लाई किया है आप चाहे वो, तो आपके Garuda app में इस प्रकार का चेकलिस्ट Verification के लिए यहाँ पर शो करेगा। आपको Verification करना होगा कि ये आपके एरिया का है और वो जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड किया है वो सही है और उन्होंने सारा डिटेल करेक्ट इंटर किया है या नहीं, वो आपको Verification करना पड़ेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं फिलहाल हमारे यहाँ फॉर्म सिक्स का Verification के लिए चार आवेदन आए हुए हैं और फॉर्म सेवन का भी जीरो है और फॉर्म एट का भी चार आए हुए हैं। तो इसी प्रकार से यहाँ टोटल फॉर्म रिक्वेस्ट यहाँ पर एट शो कर रहा है। तो हम यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं। तो किस प्रकार से आप फॉर्म सिक्स का Checklist Verification और फॉर्म एट का Checklist Verification किस प्रकार से कर सकते हैं, इसी वीडियो में मैं सारा जानकारी दूंगा। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखते रहिए। तो सबसे पहले मैं बता देता हूं कि देख सकते हैं इस प्रकार से ऑटो फॉर्म खुल के आ गया है। आपका जितना टोटल फॉर्म होगा यहाँ पर खुल के आ जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है कि फॉर्म सिक्स का है कि सेवन का है, यहाँ पर सारा कुछ लिखा होगा। यहाँ पर देख सकते हैं फॉर्म टाइप यहाँ पर सिक्स है, ये भी सिक्स है और यहाँ पर देख सकते हैं फॉर्म टाइप यहाँ पर एट है। तो जो भी फॉर्म टाइप होगा यहाँ पर लिख के आ जाएगा। तो सबसे पहले मैं एक फॉर्म सिक्स का आपको बताता हूँ कि किस प्रकार से आपको Checklist Verification करना है। तो यहाँ पर कहीं भी आप, जैसे इसका नाम है तो यहाँ पर नाम शो कर रहा है, तो यहाँ पर आपको टैप कर लेना है। उसके बाद सबसे पहले आपको इनका फ़ोटो देखना है टैप करके कि इनका फ़ोटो का क्वालिटी अच्छा है कि नहीं। अगर क्वालिटी ठीक है तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको धुंधला या फिर कुछ प्रॉब्लम लगता हो या फिर क्रॉप किया हुआ इस प्रकार से ना हो तो आप यहाँ से क्लिक करके आप अपलोड भी कर सकते हैं। उनसे उनको कॉल करके आप उनको फ़ोटो व्हाट्सअप के थ्रू मांग सकते हैं या फिर उनको बुला के फ़ोटो ले सकते हैं और फ़ोटो को क्रॉप करके आप अपलोड कर सकते हैं अगर उन्होंने फ़ोटो सही नहीं डाला हो तो। उनसे कॉन्टैक्ट करने के लिए देख सकते हैं यहाँ पर आपको उनका मोबाइल नंबर मिल जाएगा, तो आपको दिक्कत नहीं होगा। अगर कुछ प्रॉब्लम आता है तो कॉल करके आप उनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं कि उन्हें उनका डॉक्यूमेंट्स में ये प्रॉब्लम है, तो आप उनसे मांग सकते हैं व्हाट्सअप के थ्रू, चाहे आप उनको बुला सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहले आपको फ़ोटो चेक कर लेना है। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर उनका नाम और रिलेटिव नेम वगैरह सारा कुछ शो कर रहा है। उनका नाम आपको देखना है, रिलेटिव नेम देखना है, उसके बाद उसका डॉक्यूमेंट्स देखना है। उसका डॉक्यूमेंट्स के हिसाब से उनका नाम, रिलेटिव नेम मतलब फादर या फिर मदर नेम जो भी है वो सही लिखा हुआ है या नहीं, तो आपको देख लेना है। अगर सही है तो कोई दिक्कत नहीं, कुछ अगर गलत उन्होंने एंट्री किया है तो यहाँ पर एडिट वाले आइकन पर आप क्लिक करके एडिट कर सकते हो।
उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर यहाँ पर डी ओ बी डिटेल मतलब डेट ऑफ बर्थ डिटेल डाला हुआ है। तो यहाँ पर उनका डेट ऑफ बर्थ दे, देख सकते हैं। आपको व्यू पे क्लिक करना है। इस डॉक्यूमेंट्स में आपको डेट ऑफ बर्थ देखना है कि सही है या नहीं है। अगर सही है, सेम टू सेम मैच कर रहा है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर सेम पे क्लिक कर देना है। जैसे ही सेम पे क्लिक कर देंगे आपको नीचे आना है। यहाँ पर एड्रेस डिटेल है, तो एड्रेस डिटेल आपको डॉक्यूमेंट्स देखना है कि जो डॉक्यूमेंट्स में उसका एड्रेस दिया हुआ है वो यहाँ पर उन्होंने टाइप किया हुआ है उससे मैच कर रहा है कि नहीं। अगर सारा कुछ मैच कर रहा है तो आपको यहाँ पर सेम पे क्लिक कर देना है। अगर मैच नहीं कर रहा है तो यहाँ पर आप ये पेंसिल वाले आइकन पर एडिट पर क्लिक करके आप सुधार कर सकते हो। और उन्होंने जो आधार कार्ड या फिर जो भी एड्रेस प्रूफ में अपलोड किया है वो अगर उन्होंने कुछ गलत डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर दिया है या फिर धुंधला अपलोड कर दिया है, किसी वजह से कुछ प्रॉब्लम हो डॉक्यूमेंट्स में, तो भी आप यहाँ एडिट वाले आइकन पर क्लिक करके आप उसको अपलोड कर सकते हो, खुद से उसको सुधार कर सकते हो। तो उनको व्हाट्सअप या फिर उनको बुला के उनका डॉक्यूमेंट्स लेना होगा, कॉन्टैक्ट नंबर आपको मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर नीचे आ जाना है। अगर ये जो है यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर एज अठारह लिखा हुआ है, अगर ये इक्कीस प्लस होगा, इक्कीस साल से ज़्यादा हो गया होगा तो इन इनको एज डिक्लेरेशन फॉर्म अपलोड करना होगा। तो यहाँ पर बहुत कोई जो खुद से अप्लाई करते हैं यही गल, गलती करते हैं कि एज डिक्लेरेशन फॉर्म अपलोड नहीं करते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि इनका अगर यहाँ पर अगर टिक मार्क लगाएंगे तो यहाँ पर पता चल जाएगा कि उन्होंने एज डिक्लेरेशन फॉर्म अपलोड किया है कि नहीं। अगर एज डिक्लेरेशन फॉर्म अपलोड किया है तो यहाँ पर व्यू का ऑप्शन आ जाएगा, आप उसको व्यू कर सकते हैं। लेकिन इसका अठारह साल नहीं हुआ है तो इसको मुझे चेक मार्क नहीं लगाना है, उसी का चेक मार्क लगाना है जिनका अठारह, जिनका इक्कीस साल हो गया, सॉरी इनका इक्कीस साल नहीं हुआ है, इसीलिए यहाँ पर हम इसे अनचेक ही रखेंगे। लेकिन जिसका इक्कीस साल हो गया उनको चेक कर देना है यहाँ पर। और उन्होंने एज डिक्लेरेशन यहाँ पर अपलोड किया है तो आपको व्यू का ऑप्शन देगा, आप व्यू करके देख सकते हैं कि सारा कुछ सही है या नहीं। अगर उन्होंने एज डिक्लेरेशन अपलोड नहीं किया है तो आपको एज डिक्लेरेशन भर के उनसे सिग्नेचर करा के यहाँ से अपलोड कर देना है। उसके बाद यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन आपको दिखेगा। यहाँ पर ना है कि जिनका आवेदन आया है वो आपके एरिया का है या नहीं। आपके एरिया का है तो आपको अवेलेबल कर देना है। अगर आप उनको नहीं जानते हैं, आपके एरिया का नहीं है, मतलब कि आपके एरिया का नहीं होना चाहिए, आपके बूथ लेवल के एरिया में नहीं आते हैं, तो आपको क्या कर देना है, आपको एब्सेंट या फिर नो सच पर्सन पर क्लिक कर देना है। और अगर कोई यहाँ का है लेकिन शिफ्ट शिफ्ट कर गया है तो आपको शिफ्टेड पे क्लिक कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले आपको कॉन्टैक्ट कर लेना है उनसे कि वो क्या चाहते हैं, कि वो अपना यहाँ पर मतदाता सूची में नाम चढ़ाना चाहते हैं या फिर नहीं। उनसे आपको कॉन्टैक्ट करके, उनसे बात करके ही आपको कोई कदम उठाना है। अगर वो अवेलेबल है तो सिंपली अवेलेबल पे क्लिक करके आपको यहाँ पर चेक मार्क लगा देना है कि above details are correct and verified, मतलब सारा कुछ आपका सही है, जितना भी डिटेल डाला गया है वो सही है, आप आप फील्ड वेरीफाई कर चुके हैं, वो अवेलेबल है आपके बूथ लेवल एरिया में। और रिमार्क में आपको यहाँ पर सिंपली आप ऑल ओके डाल दीजिएगा, अगर सब कुछ सही है तो ऑल ओके पर क्लिक करके आप सबमिट कर दीजिएगा। और आपको कुछ गड़बड़ लगती है, इसमें कोई प्रॉब्लम लगती है तो आप उसको रिमार्क में आप टाइप कर सकते हैं और सिंपली आप यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करके यहाँ प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे तो आपका चेकलिस्ट Verification सक्सेसफुली हो जाएगा। तो यहाँ पर और एक प्रॉब्लम आती है बहुत कोई को कि नीचे में एक प्रॉब्लम आती है, चेकलिस्ट Verification हो नहीं पाता है कभी कभी। तो आपको यहाँ पर देख सकते हैं Form checklist is posted successfully लिख के आ रहा है, लेकिन कभी-कभी नहीं हो पाता है, कुछ प्रॉब्लम आ जाती है, सबमिट लेता ही नहीं है। तो उसमें आपको आपको ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है, ये एप्लीकेशन का बग के कारण ऐसा होता है। तो आप दो तीन घंटा बाद ट्राई करिएगा तो आपका हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। फिर भी नहीं होता है तो कोई दिक्कत नहीं, आप ट्राई करिएगा, एक दो घंटा के बाद हो ही जाएगा। और ये बग ज़्यादा दिनों तक नहीं रहती है, जब एप्लीकेशन अपडेट आता है तो ठीक हो जाता है। उसके बाद एक मैंने फॉर्म सिक्स का बता दिया, अब मैं एक फॉर्म एट का चेकलिस्ट Verification करके आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पर मैं एक सिलेक्ट कर लेता हूँ इस प्रकार से फॉर्म एट का। तो इसी प्रकार से आपको यहाँ पर देख लेना है कि उनका फ़ोटो सही है या नहीं, और उन वो जो सुधार करना चाहते हैं उससे रिलेटेड जो डॉक्यूमेंट्स वो अपलोड किए हैं वो सही है या नहीं। तो यहाँ पर देख सकते हैं फ़ोटो सबसे पहले आपको टिक मार्क लगा लेना है। तो एक चीज़ ध्यान रखना है कि यहाँ पर जो फ़ोटो अगर फॉर्म एट कोई अप्लाई किया है तो फ़ोटो उनका पुराना फ़ोटो ही शो करेगा। आप फ़ोटो पे टैप करेंगे तो ही उनका नया फ़ोटो अगर वो अपडेट कराना चाहते हैं तो ही शो करेगा। तो आप इनको एक बार क्लिक करके देख लीजिएगा कि वो शो हो रहा है या नहीं। तो एक बार आप क्लिक करके ज़रूर देख लीजिएगा कि नया फ्रेश फ़ोटो सही हो रहा है या नहीं। अगर नहीं हो रहा है तो यहाँ पर अगर अच्छा फ़ोटो अपलोड नहीं किया गया है तो यहाँ पर टिक मार्क लगा के आप कोई अच्छा फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं उनसे कॉन्टैक्ट करके। उनका सारा डिटेल यहाँ पर देख सकते हैं और यहाँ पर देख सकते हैं कि इन्होंने कुछ मॉडिफिकेशन मतलब डी ओ बी इन्होंने डेट ऑफ बर्थ सुधार के लिए अप्लाई किया है तो उससे रिलेटेड जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड किया है वो सही है या नहीं, जो डेट ऑफ बर्थ वो सुधार करना चाहते हैं वो डॉक्यूमेंट्स में अवेलेबल है या नहीं। अगर आपको सही लगता है तो सेम पे क्लिक क्लिक कर देना है और आपको कोई कुछ गलत लगता है तो नॉट सेम पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर एड्रेस यहाँ पर देख लेना है जो एड्रेस इन्होंने डाला है जो सुधार करना चाहते हैं उससे रिलेटेड यहाँ पर व्यू कर लेंगे। तो यहाँ पर अगर आपको सही लगता है कि हाँ डॉक्यूमेंट सही अपलोडेड है तो सेम पे क्लिक कर देना है और अगर आपको लगता है कि नहीं कोई गलत डॉक्यूमेंट्स अपलोड किया गया है तो आपको नॉट सेम पर क्लिक कर देना है और Verification कर सकते हैं। लेकिन अच्छा होगा कि आप उनसे सीधा सीधी यहाँ मोबाइल नंबर दिया होगा उनसे कांटेक्ट कर लीजिएगा और उनसे सही डॉक्यूमेंट्स लेके आप इसको एडिट कर दीजिएगा तो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि रिजेक्ट करना अच्छा नहीं होता है। आप उनको खुद से सुधार भी कर सकते हैं। उनसे कांटेक्ट नहीं हो पाता है तब आप इसको नॉट सेम पे क्लिक करके रिजेक्ट कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर नॉट सेम पे क्लिक करके सबमिट कर देंगे तो उनका जो आवेदन है वो रिजेक्ट हो जाएगा। अगर आप उनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं तो उनसे सही डॉक्यूमेंट्स लेके सही डिटेल डाल के आप इसको सुधार कर लीजिएगा। उसके बाद आप सबमिट पर क्लिक कीजिएगा। यहाँ पर हम सारा कुछ सेम पे क्लिक कर देते हैं क्योंकि ये सारा कुछ सही है। उसके बाद आपको अवेलेबल पे आपको टिक मार्क करने देना है क्योंकि ये आपका बूथ एरिया का होगा तभी फॉर्म एट का यहाँ पर Verification आएगा। लेकिन अगर कोई अब्सेंट है, शिफ्टेड है, डेड है, नो सच पर्सन इस प्रकार से कुछ आता है तो आपको पहले उनसे कांटेक्ट कर लेना है कि वो अपना जो मतदाता सूची यहाँ पर नाम रखना चाहते हैं या नहीं। कांटेक्ट करके आप फील्ड वेरीफाई कर लीजिएगा, तभी आप कुछ सिलेक्ट करिएगा। जो मतदाता जो बोलेंगे वही आपको करना है। तो सबसे पहले आपको वेरीफाई कर लेना है। अगर वो बोलते हैं कि हाँ मैंने ही अप्लाई किया है तो यहाँ अवेलेबल पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर all details are correct and verified पे क्लिक करके यहाँ पर सिंपली ऑल ओके टाइप कर दीजिएगा और आपको नीचे में सबमिट के बटन पे आपको क्लिक करके इसको प्रोसीड कर दीजिएगा। प्रोसीड करने के बाद ये सबमिट हो जाएगा सक्सेसफुली। तो इस प्रकार से आप Verification कर सकते हैं। देख सकते हैं form checklist is posted successfully. तो सुबह एक प्रॉब्लम आ रही थी कि ये जो Verification हो नहीं पा रहा था, लेकिन अभी हो पा रहा है। तो इस प्रकार से अगर आपको कुछ प्रॉब्लम आती है तो आप दो तीन घंटा वेट कीजिएगा, ये चेकलिस्ट Verification होने लगेगा। अगर कभी-कभी प्रॉब्लम आती है तो ये प्रॉब्लम हमेशा नहीं आएगी, ये एप्लीकेशन के साथ अपडेट होती जाती है। तो अगर आपको टेंशन नहीं लेना है, इस प्रकार से आप चेकलिस्ट Verification कर सकते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पर नहीं आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे और देख सकते हैं सब्सक्राइब करके यहाँ घंटी के आइकन पर क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर देंगे। इससे ये होगा कि मेरी आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहेगी, क्योंकि मैं BLO और आंगनबाड़ी से रिलेटेड हमेशा वीडियो डालता रहता हूँ। और एक रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो आप और भी BLO या फिर आंगनबाड़ी सेविकाओं के साथ ज़रूर शेयर करें, ताकि वो भी ये वीडियो देख के चेकलिस्ट Verification अच्छे से कर सकें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.